आज की वीडियो में मैं आपके समख्ष लेके आई हूँ अगा था क्रिस्टी सिरीज की एक बहतरीन कहानी दा स्पाइडर्स वेब तो शुरू करते हैं इस कहानी का हिंदी एक्स्प्लेनेशन मेरी यानी गरिमा की आवाज में बिसिकली ये जो कहानी है ये पले के रूप में है और कई एक्ट और सीन में ये पले कमप्लीट होता है स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि क्लैरिसा नाम की क्लेडी है वो बहुत बड़े से एक मैंशन में रहती है उनके जो हस्बेंड है वो फॉरण अफेर मिनिस्टर है और ये घर जो है इन्होंने रिंट पे ले रखा है लेकिन बहुत ही कम दामों पे इन्हें ये रिंट देना पड़ रहा है ऐसा क्यूं है ये भी एक रास की बात है जो हम कहानी में आके जानेंगे इनके घर में तीन महमान इस समय आये हुए हैं एक तो क्लैरिसा के के टेकन है सर रॉलेंड जिन्होंने बच्पन से क्लैरिसा का ध्यान रखा है साथ में हैं सर हुगो ये दोनों लगबग 60 साल के हैं साथ ही एक यंग विस्टर भी है जिसका नाम जेरिमी है क्लैरिसा जो है इन्हें आदत है कई तरह की कहानिया बनाने का तो कि घर में अकेले रहती हैं इनके साथ में इनकी स्टेप डॉर्टर भी रहती यानि इनके जो पती है हेंडरी इनकी पहली पत्नी की बेटी पीपा पहली पतनी जो इंकी थी का नाम था मिरेंडा वो ड्रक की लती थी और ऐसी लेडी के संग बच्चे का रहना ठीक नहीं है इसलिए हेंडरी ने और क्लैरिसा ने ये डिसाइट किया कि पीपा को वो अपने साथ ही रखेंगे हार की मिरांजा ने दूसरी शादी कर ली है ओलिवर कॉस्चलो नाम के एक आदमी से खेर कहानी आगे बढ़ती हमें मालूम पड़ता है कि क्लैरिसा कई तरहे की कहानिया बुंती रहती हैं मन-गھरनद सिर्फ अपना टाइम-पास करने के ली किसी तरह उनकी लाइफ में कुछ एक्साइटमेंट आ जाए और उनकी लाइफ में इतनी बड़ी एकसाइटमेंट आने वाली होती उन्हें पता ही नहीं होता ।ाइम पास करने के लिए ये तीन ग्लास टेस्ट करकर के नाम बता रहे होते हैं और इस सब में क्लाविसा को बड़ा मजा आ रहा था साथ ही जेरिमी जो यंग उनका है एक गेस्ट उसको भी बेकूफ बनाती है और बताती है कि एक मिनिस्टर थे वो तो इस पूरे जो इनका जो मैंशन है उसके तीन चक्कर सिर्फ दो मिनिट में लगा लेते थे वो बिचारा जेरिमी जो था वो बहुत तेस तेस दोड़ता है लेकिन कहता है कि ना जाने वो कैसे दो मिनिट में तीन चक्कर लगा लेते थे मैं नहीं कर पाया तब क्लैरिसा खुम हसने लगती है और कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं था जेरिमी क कुछ होने वाला था क्लारिसा के संग क्लारिसा करती कहती है कि मैं क्या करूं इतनी बोरिंग मेरी लाइफ है इसमें कुछ एक्साइटमेंट तो चाहिए ही ये तीनों जो गैस थे सर रॉल एंड हुग और जेर्मी ये चले जाते हैं गोल्फ खेलने के लिए और इधा पीपा जो है वो स्कूल से आती है पीपा विचारी हमेशा भूगी ही रहती थी उसको हर समय कुछ ना कुछ खाने का मन करता था इस इसे लिए क्लेरिसा उसे कुछ बन और बटर देती है खाने के लिए क्लेरिसा बहुत ही एक्टिव लड़की दिखाई गई है और दिमाग से भी बहुत तेज है इसके घर के चप्पे चप्पे के बारे में इसे पता है कहां पर चुपावा दर्वाजा है कहां पर क्या है सा खर में एक सीक्रेट डोर है जो कि लैबरीरी के पीछे है वो धीमे से एक बटन दबाती है और सीक्रेट डोर खुल जाता है वह कहती है कि हाइडन सी खेलने के लिए अफिर लास छुपाने के लिए बड़ी अच्छी जगा है तब ही पीपा जाती है जैसी कुछ काम से अंदर कि मम्मी उसको पुकारती है तो जैरमी बड़े आश्चरी जनक रूप से एक एन्टिक टेबल की तलाशी लेने लगता है वह टेबल इनके पुराने मालिक का है जो यहां पहले रहते थे और अब यह इनके पास है तब ही इनकी जो गार्डनर है जो गार्डनर का काम करती है मिस पीक बहुती लंबी चौडिक लेडी है वह तुरंत आती हैं और कहती हैं सर आपको क्या चाहिए आप क्या ढून रहे हैं जर्मी चौक जाता है कहता है नहीं नहीं इतना सुन्दर टेबल है कि मैं इसको जरा ध्यान से देख रहा था अब आशर की बात यह थी कि जो इनके पुराने मालिक थे उनका हुआ क्या और क्यों आखिर ये घर इतने सस्ते दामों पर दिया गया है ये हम कहानी में आगे जानेंगे ये बहुत इंपोर्टन बात है कहानी हमारे आगे बढ़ती है और हमें मालूम पढ़ता है कि जर्मी जो ये नीचे जब आती है तो इन्हें एक फोन कॉल आता है फोन को पुछा जाता है कि क्या आप मिस्स ब्राउन बोल रही है तो क्लैरिसा कहती है हां मैं मिस्स हैलिशम ब्राउन बोल रही हूं तब ही फोन कट जाता है और थोड़ी ही देर में वहाँ पर एक आदमी आता है जि कि मिनिस्टर हैं उन्हें रिसीफ करने के लिए एयरपोर्ट गये थे जो कि वहां से पंदरा किलोमीटर की दूरी पे था उनको आने में भी काफी टाइम लगेगा इसलिए अकेले में वो जो गेस्ट आया था इनके हां ओलिवर कॉस्टेलो उसे देख कर क्लारिसा बिलकुल भ पादर है वहाग पूछता है क्लारिसा से कि तुम यहां क्या कर रही हो तो क्लारिसा कहती है मैं क्या कर रही हूँ मैं इस घर में रहती हूँ वह तुमने यह घर कप खरीद लिया बोली खरदा नहीं हम लोग रेंट पे हैं तो बोलो और कितना रेंट दे रही हो तो यह बोल फ्री में रह रही हो यह सब बाते क्लैरिसा को अच्छी नहीं लग रही थी वह उसे पूछती है कि तुम जल्दी बता और तुम यहां पर क्यों आई हो तो यह कहता है कि मैं पीपा को वापस ले जाने आया हूँ अब उसकी छुट्टियां आ रही है तो अपनी मम्मी के पास क्लैरिसा कहती है कि कोट ने उनका जो पूरा था इसको पालन पोशिन की जिम्मेदारी थी पीपा की केयर टेकिंग की वो क्लैरिसा और उसके पती हैंडरी को दे रखी इसलिए मिरांडा का अब इसमें कोई भी अधिकार नहीं है जो कि वो एक ड्रक एडिक्ट है और पीपा वहाँ पर सेफ नहीं होगी वो सिर्फ बारा साल की है तब कोट भी पीपा उपर से उताराती वो सोई नहीं थी और कोस्टेलो को दे के वो बहुत घबडा जाती उसके मन में बड़ी खराब यादे थी अपने स्टेफ फादर को लेके और वा जोरो सा कि क्लैरिसा से लिपट काड़ी बाहरी खड़ी थी और वह बाहर पेडों की जुर्मुट में छुप जाता है क्योंकि वो किसी खास मकसद से उस घर में आया था वह मिलने नहीं आया था क्लैरिसा से उसका एक खास मकसद था फिर से पीपा सुला दी जाती है और फिर से क्लैरिसा नीचे आती है जब बार देखती है तो वो देखके चौक जाती है कि सोफे के पीछे जमीन पर कॉस्चेलो की डेट बाडी पड़ी थी उसकी चीख निकल जाती है उसकी चीख सुनके पीपा फिर से नीचे आती है और कहती है कि ये मैंने क्या कर दिया मॉम मैं उसे मानना नहीं चाहती थी मैं से सि इस तरह पीपा उसकी सगी बेटी नहीं थी, लेकिन उसकी रक्षा करने के लिए वह सब जतन करती है, यह सगी मा करेगी, वह पीपा को उपर सुला के आती है, और अब उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वह क्या करे, क्योंकि थोड़ी ही देर में हैंडरी आ जाएगा वह मिनिस हो गया है तीनों जब वापस आते हैं तो वह बताती है कि देखो यहां पर यह ओलिवर कॉस्चेलो है इसकी डेड बॉड़ी पड़ी है और थोड़ी ही देर में उसके हस्बेंड आ जाएंगे इसलिए हम लोगो यह डेड बॉड़ी जल्दी ठिकाने पहुंचानी है सब चौक जाते हैं कि किसने मारा तो बोली यह मुझे नहीं पता इसको किसने मारा लेकिन हमें यह काम जल्दी करना होगा यहां पर प्ले का पहला भाग खतम होता है और हम आ जाते हैं प्ले के दूसरे भाग पर अब सुनते हैं दूसरा पाट पहले तो सर रॉलेंड यह काम करने को त तो सब त्यार हो जाते हैं कि जल्द से जल्द इसकी बॉड़ी हम लोगो उसी की कार में रखके और दो किलो मीटर दूर एक जंगल है वहाँ पर छोड़ कर आनी है लेकिन यहाँ पर एक फिर से दुरगटना होती है और कॉल बेल बच जाती है सब घबड़ा जाते हैं कि इस वक्त रात में कौन आया है और वो देखके और जादा चौक जाते हैं कि वहाँ पर और कोई नहीं पलिस इंस्पेक्टर आय थे अब ट्लेर सा समझ नहीं पाती है कि क्या करना चाहिए तब ही उसे का आइडिया आता है वहा कहती है कि लैब्रेरी के पीछे छुपा हुआ जो कमरा है गुप्त कमरा थोड़ी देर के लिए इन लोग इसकी बॉड़ी वहीं पर छुपा देंगे और जब इंस्पेक्टर चले जाएंगे तब फिर से इन लोग बॉड़ी को ठिकाने पहुँचा देंगे जल्दी से वह कमरा खोला जाता है और तीनों मिल के उस बॉड़ी को अंदर रख देते हैं और यहां पर थोड़ा से कॉमिक सीन है कि सर रॉलेंड और सर हीगो तो निकल आते है लेकिन जर्मी अंदर ही छूट जाता है उधर दर्वाज़ा खोलने के लिए क्लेरसा चली जाती है तब ही इन लोग को याद आता है कि एरे जर्मी का है सबके चेहरे पे हवाईया ओरने लगती है अब क्लेरसा ने एक अकलमंदी का काम और किया था उसने जल्दी जल्दी वहीं पे जो सेंटर टेबल होता है सोफे क्या के वहाँ पर ताश के पत्ते बिछा दिये थे और ऐसा दिखाया जा रहा थे कलेबाई बनाई गई थी कि हम सब तो मिलके तीनों यहाँ पर ताश खेल रहे थे तो क्लेरसा कहती है कि हम लोग कुछ नहीं पता हम तो सब बैटके हाँ पर ताश खेल रहे थे पॉलिस इंस्पेक्टर बड़े ध्यान से ताश के पत्तों को देखता है वहीं पर इसकोर कार्ड भी रखा गया होता है कि कौन सा मैच कौन जीत रहा था ब्रिच का गेम रखा जाता है कि ब्रिच का गेम खिला जा रहा था और पॉइंट्स कैलकुलेट किये जा रहे थे कहती है कि वह इस आदनी के इस नाम भी किसी भी आदनी को नहीं जानती क्योंकि उन्हें पीपा को सेफ करना था सबकी गवाही ली जाती है सर रॉलेंट कहते हैं कि हम लोग तो गॉल्फ लब में थे और डिनर कर रहे थे तब ही फोन आया था क्लैरिसा का तो मैं और सर ह्योगो तुरंट वहां से चले तो इंस्पेक्टर साब पूछते हैं और जर्मी ये कब आया तो बोले ये भी थोड़ी देर बाद हम लोग को इ पगाने वाले थे तब ही अचाना से पुलिस वाला जो था वो मिस्स पीक को बुला लेता है अब मिस्स पीक जो गार्डनर है उन्हें कुछ भी नहीं पता कि यहां क्या खिच्डी पक चुकी ये अंदर वो इंस्पेक्टर साब को उस गुपत कमरे के बारे में बता देती है जो लैबरीरी की पीछे था अब इंस्पेक्टर गुर के क्लारिसा को देखते हैं कि तुमने तो मुझे कुछ भी नहीं बताया था इस रूम के बारे में जैसी वार्डोर खुलता है वहां से कॉस्टेलो की बॉड़ी निकलती है आप सब के सब फस जाते हैं फिर से क्लारिस को ओपर सुला कर नीचे आई थी तब ये आदमी घूम रहा था कमरे के अंदर और मुझे इसके हातों में कुछ चमकता हुआ दिखाई दिया था मुझे लगा कि कुछ ये चोड ड़कैत है इसलिए मैंने इसके सर पे वार किया मैं सिर्फ इसको बिहोश करना चाहती थी सीट के अकेले और स्टोर रूम में पलंग के नीचे चुपा देती है अब जब पुलिस टीम और ज्यादा टीम आती है यहां पर तेकात के लिए तो बॉड़ी वहां से गायब है पूछा जाता है पुलिस इंस्पेक्टर से कि क्या आपने डेट बॉड़ी देखी भी थी प अलगी इससे कोई फैदा नहीं होना था लेकिन क्लेरिसा की जो मनगरंद कहानियां बनती रहती थी उसी में से ये भी एक कहानी थी इस्पेक्टर साथ को ट्लेरिसा पे सबस्यादा शक है उन्हें पूरा यकीन है कि क्लेरिसा ने जान मूच के कॉस्टलो की हत्या की है इसबल मूच क्लेरिसा का दिमाग एक तरफ अचानक से जाता है वह पूश्ती है सर रॉलंड से कि इस घर के पुराने मालिक थे वह आखिर कैसे मरे थे तो मिस पीक केती है मुझे पता है वह कैसे मरे थे वह अपनी शोप पे थे उनकी एंटिक समान की शोप थे जो उनके घर के पास महीं है और सीडhyों से उपर से गिर के वो मर गए थे उन्हों ने एक नोट में उपर लिख रखा था कि उन्हें बहुत महंगी कोई चीज मालूम पड़ी है कि उनके घर में कोई एक बहुत महंगा एंटीक का समान है जो उने पहले नहीं पता था और वो लगबग 14,000 पाउंट्स का हो सकता है सब चौंक चाते हैं ये बास सुनके कि इतना महंगा कौन सा समान है इस घर में तो क्लेरसा कहती है ऐसा तो नहीं कि वो चोर जो था कॉस्ट चलो मींस वो भी तो एक ड्रग डीलर ही था वो कुछ समान से मालुम पढ़ा हो इसलिए वो चोरी करने के लिए इस घर में आया हो चरसा कहती है कि पुराने समानों में सिर्फ एक एंटिक टेबिल ही है जो यहाँ पर रह गया है अब इतनी देर में पीपा फिर नीचे आ गई थी इन लोगो डर लग रहा था कि पीपा कहीं सब कुछ घबडा के पुलिस इस्पेक्टर को बता ना दे पीपा कहती है कि हाँ हाँ इस ड्रॉर में एक है सिक्रेट रूम कमींस एक ड्रॉर है और इसने जेरिमी को उस दिन वक्ट ड्रॉर दिखाया भी था हाला कि उसके अंदर एक एनवलप में कुछ पेपर्स थे जो छुपा के पीपा ने पहले ही अपने रूम में रख लिये थे उसमें जो क्वीन अलिजबे थे हैं उनके आटोग्राफ हैं और एक दो बड़े बड़े जो राइटर्स हैं उनके भी आटोग्राफ हैं लेकिन आटोग्राफ कितने रुपे के होते हैं शायद दो पॉंड बहुत जादा वैलूएबल हुए तो दस पॉंड क्लरिसा सोचन लगती है कि आखिर उसके घर में क्या इतना महंगा छुपा है जिसकी चोरी करने के लिए कॉस्टेलो आया और फिर शायद किसी ने उसका खोंग कर दिया तब ही क्लरिसा पोल सी है सर हुगो से कि जो हमारे घर के पास में वो शौप है जो इस पुराने मकान मालिक की है उसका पूरा नाप आपको पता है तो कहता है हुगो कि मैंने ध्यान नी दिया हाँ किसी मिस्टर ब्राउन की शौप है कहती है क्लरिसा बिलकुल जब उस दिन कॉल आया था तो किसी ने मुझसे पूछा था कि क्या आप मिस्स ब्राउन है और जब मैंने उससे कहा था कि हाँ मैं मिस्स ब्राउन हो तो फोन कट गया था और जब कॉस्टेलो से मिलने आया था तब वो आशर से पूछा था उसने कि तुम यहां क्या कर रही हो मैं तो मिसेस ब्राउन से मिलने आया था इसका मतलब कि जो यहां के पहले मालिक थे उनका नाम भी सरनेम ब्राउन था और हमारा भी ब्राउन है और शायद इसी कारण से हम लोगों को ये घर बहुत सस्ते दामों पे गर दिया गया है हमें पता करना होगा कि आखिर जो मिस्टर ब्राउन थे उनकी पतनी मिस्स ब्राउन कहां पर है क्योंकि हो सकता है उनका कोई हाथ हो इस कतल में तब ही वहां पर मिस्स पीक जो थी वो बिल्कुल हिस्टरिक हो जाती है और तेज तेज रोने चिलाने लगती है सब को अश्र होता है कि इनको क्या हो गया आक है तब मालूम पढ़ता है कि वो mistis brown miss peak ही है miss peak कहती है कि हाँ तुम लोग को ये घर क्यों सस्ते दाम पर गया है मुझे पता है क्योंकि यहाँ जो भी आता था रहने किसी का भी surname brown नहीं था मेरे पती की हत्या की गई थी उन्हें सीडियों पर से ओपर से ठकेल के मारा गया था तो कि उनके पास कोई बहुती बहुम्बूले समान था जिसके बारे में मुझे भी नहीं पता मैंने ये घर इसलिए तुम लोगों सस्ते दाम पे दिया कि कोई भी मिसेस ब्राउन या मिस्टर ब्राउन के बारे में जब तहकीकात करते हुए आएगा चोरी करने के रादे से तो वो इस घर में जरूर आएगा और वो इस घर में आके चानबीन भी करेगा जैसे उस दिन सर जर्मी कर रहे थे तब मैंने उन्हें देखा था जरिमी कहता है कि हाँ मैं इस डॉर को खोल रहा था तब ही पीपा ने मुझे एक सीक्रेट डॉर के बारे में बताया था और वा कह रही थी कि कुछ important autographs उसे इसमें रखे हुए मिले थे तब ही पीपा उठती है और वा कहती है कि मुझे नहीं मालूम था कि उस किताब में लिखी हुई हर चीज इतनी सची होगी मैंने सिर्फ खेल किया था क्लैरिसा समझ नहीं पाती कि वह किस किताब की बात कर रही है उसके हाथ में एक बुक थी जो उसने सेकेंड हैंड बुक स्टोर से खर दी थी उसमें लिखा था how to kill your enemy और उसके अंदर अजीब अजीब से टोने ठुटकों की बात कही गई थी पीपा कहती है क्लैरिसा से कि जब उस राद उलिवर कास्टेलो वहाँ पर आया था तब बहुत खबड़ा गई थी कि कहीं जब अदस्ती वह उसे अपने साथ न ले जाए इसलिए उसने किताब में पढ़के एक कैंडल का बबवा बनाया और कास्टेलो का नाम लेके उसमें स्वी चुब हो दी थी लेकिन उसे ये नहीं लगा था कि उससे मर जाएगा कास्टेलो अब ये बास सुनके सारे सने रह जाते हैं जूकि सब लोग तो यहाँ पीपा को ही सेफ कर रहे थे क्लरिसा बोलती कि अगर पीपा ने उसे नहीं मारा तब किसने खून किया और इसने जो पुलिस के सामने गवाही दे दी कि उसने ही खून किया है तब सर रॉलेंड कहते हैं कि तुम जल्दी से पुलिस को बता दो सब सचाई कि क्या क्या हुआ था तब कहती है क्लरिसा कि मैं इतना जूट बोल चुकी हूँ पुलिस से कि अब पुलिस मेरी कहानी पे शायदी विश्वास करे पीपा वहीं सोफे पे सो जाती है पुलिस इंस्पेक्टर लोग चले जाते हैं वहां से सर रॉलेंड वो भी पुलिस इंस्पेक्टर के साथ जाते हैं उन्हें वहां पे कार में कुछ इंस्पेक्शन करना था चूकि उन्हें गलव्स भी मिले थे वही गलव जिसको पहन के येलो लाश को ठिकाने लगाने वाले थे इधर जब अकेली थी पीपा वहीं पर जर्मी भी बैठा हुआ था और जब क्लरिसा आ रही थी उपस नीचे और तरके तब आद देखती है कि जर्मी जो है एक तकलिये से पीपा का मुँ दबा रहा है कहां पर रखा है जिसमें वो सब साइंस है जितने भी नामी गिरामी हस्तियों के तो क्लरिसा कहती कि नहीं नहीं यह सचाई नहीं है क्या तुमने ही उस दिन मारा है और रिवर कोस्टेलो को तो कि उससे गोल्फ की स्टिक से ही मारा गया है और गोल्फ तो तुम भी खेलने क तब अचानक से जेरिमी के चेहरे के रंगल बदल जाती है वो कहता है कि अगर तुमने अपने मुग खोलने की कोशिश की तो तुम्हारा और पीपा का वही अंजाम होगा जो कोस्टेलो का हुआ है टेरिसा कहती है रुको रुको मुझे सब को समझ में आ रहा है तुम सर रॉल यहां चुराने के लिए जो मुझे नहीं पता कि क्या चीज है तब तुम पीछे से आए तुम्हें ऐसा लगा कि कौस्टेलो के सर पे वार किया उससे वह चीज छीनने के लिए लेकिन शयद तुमको वह चीज नहीं मिली इसलिए तुम यहां से भाग गए और फिर तुम आर नहीं करेगी क्योंकि तुमने उन्हें इतनी तरह तरह की बाते बताई हैं इसलिए तुम अब मेरे लिए बिल्कुल भी खत्रे का वाइस नहीं हो हाँ मैंने ही मारा है कॉस्टेलो को ये बात वो कह रहा तो भी दरवादे के पीछे से पुलिस इंस्पेक्टर सर रॉल एंडर ह को अंदर आ जाते हैं उन्होंने सारी बाते सुन ली थी पुलिस तुरंट एरेस्ट कर लेती है जेर्मी को तब ही वो पीपा से कहती है क्लरिसा कि तुम जाके उपर से वो एंवलप लेके आओ जिसमें तुमने वो नामी गिरामी जो हस्तियां उनको आटोग्राफ समाल के र कोई आया था तब यह पुलिस इंस्पेक्टर चार नक से जेर्मी की पॉकेट में हाट डालते हैं कोट के पॉकेट में उन्हें एक एंवलप मिलता है वो एंवलप जिसके अंदर वो सारे आटोग्राफ्स रखे हुए थे पुलिस कहते हैं कि यह देखो यही वो स्टैम जो है कुछ ऐसा स्टैम था जो गलत चप गया था शायद और सिर्फ दो ही दुनिया में स्टैम्प हैं जो इस तरह से गलत चप गया थे कुछ कलर का प्रिंटिंग मिस्टेक थी उसका पहला स्टैम्प बहुत महंगा विका था कुछ दिन पहले और यही वो समान था जो मिस्टर ब्राउन को मालूम पड़ा था कि उनके घर में है और तब ही किसी ने उन्हें पीछे से धक्का दे के उन्हें मार दिया था हो सकता है वह यह समान उनसे लेना चाह रहा हो या पूछना चाह रहा हो उसमें नहीं बताया था उस दिन जब जर्मी उस पूरे अप में ही खास बात है लेकिन जब रात में उसन और लेवर कॉस्टल उस घर में घुसा तब जर्मी को ऐसा लगने लगा कि मुझसे पहले तो यही चोरी कर लेगा इसलिए उसने आओ देखाना था वह और लेवर कॉस्टले को मार दिया और फिर उसने फोन कॉल कर दिया भाग जाएगा कहानी काफी ट्विस्ट और टर्न से भरपूर थी लेकिन बहुत ही इंट्रेस्टिंग कहानी थी आप लोग को सुनने में कैसी लगी कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएं अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करें और जुड़े मेरे मेरे चैनल से सुनत रहें दिलचस्प कहानिया थैंक्स फॉर लिस्निंग बाई फॉर नौ